बाइ फाइनली लाज्ट डे नेपाल अब नारंग घड में बेटे है कल सनौल बॉडर क्रॉस करेंगे फिर गौरगपूर जाके वहां से हमारी अलाबाद के लिए ट्रेन है यह रूम है आज के लिए आज के लिए तो इसका कुछ तो इतना डेलिक है पंदरा सो नेपलीज और भाई नार नार रहेंगे सो जाएंगे अब इक लिए घ्यों गुण नेपल से बहार निकलने के पहले आपको यहां का नोट बताना था क्योंकि इसके बाद यह नोट वापस धमिले गा नहीं आचव का नोट है जिसमें पीछे टाइगर और आगे आगे मांट एवरेस्ट है यह सो का नोट मैं जिसमें पीछे राइन मांट जई खराएऔर नोट है और हम जबड़ हम बखोगा आगे मांट अर्युमं का संब्स है इसके लिए six hundred 600 रुपीज लगता है 600 रुपीज नेपादीज अगर आठना उजन मिला तो फिर सुनोली बॉटर तक जाएगा ने तो बेरंगज तरके कुछता है वो नीचे दालनुगा नाम उधर तक जाएगा फिर उसके दूसरा गाड़ी पकड़ना वड़ेगा और गंशनकर पिंज शनर स्वाऑँ पनाम नमें लाड़ी नहीं है बैठ सकता है नगली अगंवरेगками दिखने में थोड़ा सहाल लगता अंकंफडेबले हैं पुने मुंबै अगर आपने किया है तो फोलिंदों ये जितना तकलीव होता है उससे कं तकलीव है अफ कि अभी हम लोग अल्मोस्ट सनॉली बॉर्डर पहुछने वाले यहां पर बहुत ट्राफिक है क्योंकि यह जो ट्रक्स वगेरा है इसे सामान इधर से उधर प्रॉस होता है तो यह बॉर्डर एक ही बॉर्डर है जो 24 आज फुला एंडियन्स के लिए इधर से उधर जाने के लिए और सीन यह की बागी सब बॉर्डर इसका टाइमी है और यहां पे पर्मिट पे स्टैम लगता है तो अब भी वह लगाएंगे और आगे प्रॉस करेंगे जैसे हम लोग बस से उत्रे बहुत कुछ ऐसा आटो वाले और गाड़ी वाले आके पूछने लगे कि आपको किदर जा रहा है तो एक गाड़ी वाला मिला जो हम लोगो यह तक लेके आया और यहां से हम लोगो गोरगपुर छोड़ेगा वो तो भाई सीन यह है कि बॉर्डर पे कुछ चे सुद्धिको कि भार जाएगा और हम लोग वे उस पर लेके जाएगा डैरять तो देखते हैं क्योंकि सफर लंबा रpine करेक थोड़ा फ्रेश होने को हम लोग ने सोचा तो उसने बोला आगे कहाए खाल यह फ्रेश हो जाएंग और फेर निकलेंगे आपन तो भाई साब हम आगे अभी गोरकपूर आपने जो देखा अभी वहम लोंगे बॉर्डर क्रॉसिंग किया इतना कुछ नहीं है बॉर्डर क्रॉसिंग में मतलब जनरलीक ऐसा है कि तो पुट ट्राफिक बहुत ज्यादा होना के वजए से और गाडिया बहुत काफी आतीise उत्रक्स में बहुत सामान भी इंपर्ट से निज-फॉर्डर इसे ऑधते हम मतलब सर्केस की तो पहले तो जो और भॉस्फर्ड झाम को को बोला कि जो जो बैग उसको सस्पिस्यस लग रहा था जो साइज में बड़ा था या जो भी उनका मार कर रहेगा उसी साब तो उसने बला यह यह बैग साइड में निकलो फिर रहना जो जो सिंफिंग डॉक्स थे उन्होंने शायद कुछ एक्स्प्लोजिव या कुछ इंफ ना डाइरी में नूटिंग करवाया उन्होंने जिसमें हमारा आइडी कार्ड और कहां से आये कहां जा रहे जो रेगुलर प्रोसीजर है वो करके फिर अमलग ने बॉर्डर क्रॉस कर लिए बॉर्डर क्रॉस करने के बाद हम लोग तकरीब अने ना तीन साठी तीन गंटे क वही जो शेयर्ड कैप राइड के साथ गोरगपूर स्टेशन पहुंच गया है वहां हमने सोचा कि हमारे रात की 11 बजे की ट्रेन है तो फिर क्या करते है इतने टाइम में कुछ गोरगपूर में देखने लायक है तो यहां का एक फेमस मंदिर है गोरग नफ्त मंदिर जो आ काफी फेमस स्पोड है और गुरतनाथ जी का दर्शन भी हो जाएगा तो फिर हम लोग अभी उदर गुरतनाथ जी के दर्शन के लिए आये हैं साइस देखो दोस लोग खाले खाजा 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 वाव खाजा स्वीट बहुत मिठ हैं वाघ क्या है कि अलार्मल चोटा वाला ठाजा जो आता है उसमें शकर का वो डालते पानी इसमें फोड़ा भी डाला है और यह नार्मल पुरी जैसा है मतलब उससे तोड़ा ख्रिस्पी है पर पुरी के साइस के अधि तो इसके बाद हम हमारे ट्रेन की तरफ बढ़ेंगे कुछ खाने पिने के बाद तो हमारी ट्रेन यहां से प्राया गराज के लिए है जो नाइट जर्नी है हमने सोचा कि प्राया गराज जो यहां से 300-300 km के करीब है तो इस एरिया में हम आ गया है तो प्राया गराज देखने का कभी से बहुत इच्छा थी क्योंकि वहां त्रिवेनी संगम है और बाकी काफी खाने में हम दिल्चस्पी रखते हैं तो उसके वज़े से खाने का काफी ऑप्शन से तो हमने फिर क्या किया कि ट्रेन नाइट जर्नी वाला बुक किया तक कि हमारी नीन भी पूरी हो जाए और मॉर्निंग में हम कुल एनर्जी के साथ घूम भी सके और साती लखनौ में भी खाने का जो आइटेनरी है वह भी पूरा हो जाएगा तो उसके वज़े से हम फिर प्रयागराज से आगले दिन सुबह फ्रेन पकड़के लखनौ जाएंगे और फिर वहां एक दिन स्पेंड करके रात के फ्लाइट से वापस बैक टू मुंबई जाएंगे तो यही ता एक शौर्ट समरी अभी तक का अपडेट आज के दिन का और इसके बाद एक छोटा सा क्या बंद उसको प्रीकेप की इसके बाद क्या-क्या वीडियो आने वाला है तो इसे के साथ आज क की वीडियो को यहीं खतम करते हैं प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब और आपके कमेंट्स आते रहने दो क्योंकि कमेंट्स हमको बहुत मोटिवेशन मिलता है चलो बाइबाइब गुद नाइट